जय हिंद, नमस्कार दोस्तों, मैं विराट चौधरी स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel commando academy में। दोस्तों आज का ये वीडियो स्पेशली बहुत सारे बच्चों के कमेंट्स भी और आपके मन में भी कहीं ना कहीं ये होगा कि SSC GD की जो नई वैकेंसी की घोषणा हुई है एक लाख तीस हजार पदों पर कांस्टेबल पर, तो बहुत सारे बच्चे बोल रहे हैं सर ये Real है या Fake है, या क्या वाकई ये वैकेंसी जल्दी आने वाली है, या एक जनवरी जो इसकी एग्जाम डेट आपको दी थी, आप सभी को पता, आपने वो पिछला वीडियो देखा था जिसमें मैंने इसका नोटिस भी आपको दिखाया था, नहीं तो आप जाके देख सकते हैं पीआईबी की ऑफिशियल वेबसाइट पे, प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो की ऑफिशियल वेबसाइट पे एक नोटिस डला हुआ है, उसमें जाके देख सकते हैं कि कांस्टेबल यानी CAPF में कांस्टेबल पदों पर एक लाख तीस हजार पदों की भर्ती, जिसका एग्जाम एक जनवरी 2024 में होगा, यानी इससे शुरू होगा। अब इसके बाद में ये क्यूरियोसिटी बहुत ज्यादा बढ़ गई है कि SSC GD की जो वैकेंसी आएगी क्या इतना जल्दी आएगी, इसमें कितनी सच्चाई है। मैं आपको कुछ चीजें बताऊंगा विथ प्रूफ, आप इन चीजों पे बिलीव करिए। बिलीव इसलिए करिए क्योंकि आप तैयारी कर रहे हैं और आपको पॉजिटिव ही सोचना, नेगेटिव सोचने के लिए दुनिया पूरी बैठी है कि अभी भर्ती नहीं आएगी, कभी नहीं आएगी। अगर आप एक छोटी सी चीज अगर आप ध्यान में देखोगे, SSC GD 2022 वाली जो वैकेंसी अभी चल रही है, ऑफिशियली इस वैकेंसी की जो नोटिफिकेशन आनी थी वो कौन से महीने में आनी थी, वो आनी थी दिसंबर में। ये दिसंबर माह में ये वैकेंसी की नोटिफिकेशन आनी थी, लेकिन आई कौन से महीने में, अक्टूबर में आ गई। ठीक है, इसके बाद में SSC GD की आज से पहले जितनी भी भर्तियां आपने देखी है उन सभी में एक चीज आपने देखी होगी कि फिजिकल जो होता है SSC GD का, उसमें लगभग 30 से 45 दिन लिए जाते हैं, यानी 30 दिन से 45 दिन तक समय लेते ही लेते हैं हर बार। लेकिन इस बार फिजिकल जो मिला है बच्चों, उसमें सिर्फ 12 से 13 दिन लिए गए हैं। यानी आप सोचिए कि डिपार्टमेंट कितना जल्दी इस भर्ती को क्लोज करने जा रहा है कि अभी आपके अप्रैल के महीने में फिजिकल शुरू होंगे और मई स्टार्टिंग में बंद हो जाएंगे, मई अंत तक इसका रिजल्ट घोषित करके जून जुलाई में इनके मेडिकल हो जाएंगे, यानी जून के महीने में SSC GD के मेडिकल हो जाएंगे इस भर्ती के। तो उसके बाद में क्या बचा, फाइनल मेरिट, तो जुलाई में इसकी फाइनल मेरिट आ जाएगी। तो अब नई वैकेंसी आएगी आएगी, इसमें कोई संदेह नहीं है। SSC GD में जैसे ही पिछली वैकेंसी क्लोज, नई वैकेंसी की विज्ञप्ति जारी हो जाती है। और आप सोचिए कि वैकेंसी जब शुरू हुई थी तब से इसका टारगेट दिया गया है विद इन ईयर, यानी एक साल के अंदर अंदर इस भर्ती को कराया जाएगा। अब आप सोचिए वो तो एक साल भी नहीं लगा रहे हैं कि अक्टूबर के महीने में आई तो अक्टूबर महीने तक बारह महीने होते हैं, वो बारह महीने नहीं लगा रहे। अक्टूबर से उन्होंने पेपर दिए थे, जनवरी की डेट देके पेपर लेके, और अभी फिजिकल करा देंगे आपके अप्रैल में, जून में मेडिकल और जुलाई में रिजल्ट। तो सोचिए उन्होंने अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, सिर्फ नौ महीने का समय लिया है। जिस भर्ती की इससे पहले जितनी भी भर्तियां होती थी उनमें बारह महीने का समय लगता था, या दो साल, बारह महीने नहीं सॉरी दो साल का समय लगता था। SSC GD की कोई भी भर्ती दो साल से पहले कंप्लीट ही नहीं होती थी। वो भर्ती आज नौ महीने में होने जा रही है कि विद इन नाइन मंथ वो क्लोज हो रही है।
तो आप सोचिए अगर अगली वैकेंसी नहीं लानी होती तो इतना जल्दी नहीं होती। अभी लगभग जितने सेंटर दिए हैं फिजिकल के लिए, इससे पहले आज तक कभी इतने सेंटर नहीं दिए हैं, सिर्फ 10 दिन के अंदर, और वही मेडिकल सेंटर रहेंगे और 10 दिन के अंदर अंदर सारे बच्चों का मेडिकल हो जाएगा। तो सोचिए कि ये भर्ती जब जुलाई में कंप्लीट हो जाएगी तो नई वैकेंसी आनी आनी है। आपको जून जुलाई या जुलाई का जो एसएससी का कैलेंडर आएगा उसमें आप देख लेना, सीएपीएफ में कांस्टेबल पदों पर भर्ती 100% बताएंगे आपको। तो नई वैकेंसी है ही है, मैं ये नहीं बोलता आपको कि कितने पदों पर आएगी, कब आएगी, लेकिन ये मान के चलिए कि जून जुलाई के कैलेंडर में इसके बारे में अवश्य आपको जानकारी मिलेगी कि इसकी नोटिफिकेशन कब आएगी। इसलिए आज से आपको तैयारी करनी चाहिए SSC GD की। जो बच्चे टारगेट बना के चला रहे हैं SSC GD को, क्योंकि कुछ बच्चे ऐसे हैं जो Army की रनिंग 1600 मीटर नहीं कर पाते हैं, या उनकी फिजिकल जो जैसे कुछ एस सी एस टी में छूट भी होती है, वो फिजिकल डिपार्टमेंट में नहीं क्लियर कर रहे हैं। जैसे मान लीजिए एसएससी में एसटी कैटेगरी की एक सौ बासठ सेंटीमीटर चाहिए, लेकिन Army में तो 170 सेमी चाहिए। तो उन बच्चों के लिए, स्पेशली लड़कियों के लिए ये वैकेंसी जो SSC GD को टारगेट मान के चलते हैं, उनको अभी से SSC GD की तैयारी करनी चाहिए, क्योंकि आपके सामने छह मंथ का समय मिलेगा। जो बच्चा आज से तैयारी करेगा, मैं ये नहीं बोलता कि आप हमारे अग्रिम बैच से ही तैयारी करो। SSC GD के लिए जो हम अग्रिम बैच चलाते हैं उसकी कोई ये नहीं बोल रहा कि मैं उससे ही से तैयारी करूँ या अकेडमी आके तैयारी करो। आप कहीं से भी तैयारी करो, किताब से तैयारी करो, नोटबुक से तैयारी करो, पुराने नोट से तैयारी करो, यूट्यूब से तैयारी करो, कहीं से भी करो, लेकिन तैयारी करो, क्योंकि तैयारी अगर आप आज से करोगे तभी सिलेक्शन होगा। अभी आपने फिजिकल की कट ऑफ देख ली होगी कि एसएससी की कितनी हाई फिजिकल की कट ऑफ गई है, सेम आपकी भी कट ऑफ उतनी लगनी है। तो अगर आप चाहते हो आपका नंबर आए तो 100% आपको आज से तैयारी करनी चाहिए SSC GD की। ये वैकेंसी पक्की है, इसमें कोई संदेह नहीं कि इससे पहले इस प्रकार का कभी भी नहीं हुआ है। पहली नोटिफिकेशन आई थी कि CRPF की तरफ से एक लाख उनतीस हजार पदों पर भर्ती, दूसरी नोटिफिकेशन थी पीआईबी की तरफ से, प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो की तरफ से, जो कि सारे उनके ट्विटर अकाउंट्स पे भी डाली हुई है, गृह मंत्रालय की वो साइट है ऑफिशियल, उस पर जानकारी है। तो उसके माध्यम से भी एक लाख तीस हजार पदों पर भर्ती दिखाई जा रही है। हो सकता है कि वो एक लाख तीस हजार पदों पर हो या नहीं हो, लेकिन भर्ती हंड्रेड परसेंट होगी। और उसकी एग्जाम डेट दिखाई है एक जनवरी 2024, क्योंकि जो रोजगार मेला में इससे पहले वाली जो भर्तियां दिखाई थी ना, वो सारी की सारी पुरानी भर्तियां थी। तो सरकार भी इस मूड में है कि वो ज़्यादा से ज़्यादा युवाओं को संगठित कर सके, ज़्यादा रोजगार के अवसर पैदा कर सके। उसी हिसाब से इस भर्ती की जो स्पीड देखने को आ रही है, इससे पहले हमने कभी नहीं देखी एसएससी की इतनी ज़्यादा स्पीड। तो विद इन ईयर ये नई वैकेंसी आपके सामने आने वाली है, आज से ही आपको इसकी तैयारी करनी चाहिए। जय हिंद, जय भारत।